असलाम वालेकों माज हम जलेबी बनाने वाले हैं इसके लिए हमें एक कप मैदा चाहिए अलग से हम सप्रेटली एक बॉल में मैदा दही बेकिंग सोडा या हफ स्पून बेकिंग सोडा और एक कप दही मैंने आइट किया है इसके बाद मैं थोड़ा सा फूट कलर लूँगी आपको जो भी एलो या औरेंज ऑप्शिनल है इसके लिए हमें एक ग्लास ऑफ वाटर लगेगा मिक्स करने के लिए इसकी कंसिस्टेंसी ठीक हो जाएगी एक कप मैदा और एक ग्लास पानी फिर स्लोली स्लोली हमने मिक्स करना स्टार्ट किया था इसके बाद थोड़ा सा ज लाएंगे जब बैटर स्मूथ हो जाएगा तो जलेबी क्रिस्पियर बनेगी और अच्छे से बनेगी तो देखे रिजल्ट इदर है और मैंने जलेबी का जो मेकर बॉटल रहता है इसमें सब बैट कर लिया था और फिर तेल गरम के लिए रख लिया था ज्यादा गरम भी नहीं और ज्यादा थंडा भी नहीं होना चाहिए तेल फिर मैंने बहुत ही केरफुली देखिए इस तरीके से हम दालेंगे जादा स्पीड से भी नहीं और ज्यादा स्प्लोली भी नहीं फिर दो मिनित तक चाश्टी में भीगा कर फिर अलग से निकाल कर सर्फ करें थैंक में और ज्याद कि बांच कर बॉपवारी कर दोब को हुब मैं इसे हम उपको है कि एसी फूब मैं एसिन की कि एसे मिन पनकी बाएए जादा चाश्वली नहीं उतौब एसाश। पार गाटा उनकी कर थामी कर भीदादा स्थीएंध मैंने स्वारी नहाएं से ल 쿠 बुंगत् amis